हेलो बच्चों, तो आप सभी को सबसे पहले Aspect Vision में आपका स्वागत है। आज जो मैं बात करने वाला हूं, बम्पर धमाका जो आपका नोटिफिकेशन आए थे पैंतालीस हजार बिहार स्वास्थ्य विभाग में जो भर्ती आए हैं उनके लिए मैं आज मैं बात करने वाला हूं, जो कि डॉक्टर, नर्सेज, एएनएम और जितने भी पैरामेडिक्स थे वो सभी बेहतर तरीके से वेट कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे कि बहाली कब आएगा हमारे स्टेट बिहार में। तो आप सभी के लिए इलेक्शन के बाद ये धमाका ऑफर आ रहा है, जो कि इक्कीस जून जो योगा दिवस है उस दिन से ये फॉर्म भराना स्टार्ट होगा। तो इन सभी के बारे में मैं आज बताने वाला हूं, तो इसलिए कमर कस के बैठ लीजिए, हमारे चैनल Aspect Vision को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि इससे रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं आएंगे, कैसे तैयारी किए जाते हैं, और प्लस इस बार जिम्मेदारी है Aspect Vision का आपका कंफर्म सीट करवाने के लिए, आपको जॉब दिलाने के लिए। तो प्लीज आप सभी जुड़ जाएं। हमारे इस वीडियो के अंदर में आपको व्हाट्सएप लिंक मिलेंगे, उसमें भी जरूर जुटेंगे ताकि आपको इजी रहे इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। तो जैसे आप सभी जानते हैं पैंतालीस हजार प्लस VACANCY है, जिसमें आज मैं जो बात करूंगा फॉर्म डेट के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी क्या-क्या क्राइटेरिया है उन सभी के बारे में बात करेंगे, डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या रिक्वायरमेंट चाहिए और एग्जाम पैटर्न सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि कौन से चैप्टर से क्या क्वेश्चन आते हैं, किसमें ज्यादा नंबर है, इन सभी के बारे में मैं आपको बात करने वाला हूं, जिससे आपका एग्जाम क्वालिफाई करना बहुत ही इजी हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के स्टार्ट करते हैं। एक बार और मैं बोल दे रहा हूं, हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि Aspect Vision आपके लिए बेहतरीन फ्यूचर के लिए बहुत सारे चीज करते हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले यहां पर व्हाट्सएप लिंक दिए हुए हैं, तो हमारे व्हाट्सएप लिंक को ज्वाइन करें, जो भी नोटिफिकेशन है आपके पास में सबसे पहले पहुंचेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि किन-किन पदों के लिए कितना सीट है, इन सभी चीज के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला टीचर्स के लिए जो निकले हैं वो टोटल पद है आपका थर्टीन हंड्रेड थर्टी नाइन। बात करते हैं सीएचओ जो कि चिकित्सा पदाधिकारी है, उसके लिए आए हैं थर्टी फाइव हंड्रेड ट्वेंटी थ्री वैकेंसीज। और बात करते हैं सामान्य चिकित्सा पदाधिकारी, उसके लिए आए हैं थ्री हंड्रेड नाइंटी सिक्स VACANCY आए हैं। और बात करते हैं यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट कि जो कि डेंटिस्ट के लिए भी आए हैं वो सिक्सटी फोर VACANCY आए हैं।
इस तरह से बहुत सारे वैकेंसी आए हैं नर्सिंग, डेंटल और डॉक्टर्स ये सब के लिए। बात करते हैं पैरामेडिक्स के बारे में। जैसे पैरामेडिक्स में मैंने बताया सिस्टर ट्विटर के लिए, यानी जो गर्ल्स लोग हैं उनके ट्विटर के लिए आपका 362 वैकेंसी है। बात करते हैं नर्सों के लिए जो कि बम्पर धमाका है, 6298, बासठ सौ अंठानवे वैकेंसी आपके लिए है। तो प्लीज आप सभी जोड़ तोड़ से लग जाएं, क्योंकि आपका ये ऑफर, ये आपका नोटिफिकेशन जो एग्जाम का है वो बेकार ना जाए, क्योंकि आप सभी बहुत ज्यादा दिन से आप वेट कर रहे हैं। बात करते हैं एएनएम के बारे में। ये गर्ल्स के लिए इससे बहुत अच्छा मौका नहीं मिलेगा, बिकॉज पंद्रह हजार नवासी वैकेंसी है सिर्फ गर्ल्स के लिए, एएनएम के लिए। तो आप जोड़ तोड़ से लगे। बात करते हैं फार्मासिस्ट के बारे में, जिसके लिए बार बार कहते रहते हैं कि सर फार्मासिस्ट का वैकेंसी नहीं आते हैं, इसका स्कोप कम है। तो बच्चों यहां पे आप देख लीजिए छत्तीस सौ सैंतीस वैकेंसी है सिर्फ फार्मासिस्ट के लिए, और एक्सरे टेक्नीशियन 803 सीट है, ओटी असिस्टेंट 1326 है, लैब टेक्नीशियन 3080 सीट है, और ड्रेसर के लिए जो कि पंद्रह सौ बासठ है। और बात करते हैं CHO, most important community health officer, उसका जो अगर पद की बात करें तो 4500 है। तो बच्चों जो भी बीएससी नर्सिंग किए हैं या फिर जीएनएम किए हैं वो जोड़ तोड़ से हमारे साथ में लग जाइए, क्योंकि सीएचओ का preparation करवाया जाएगा, आपका एएनएम का तैयारी करवाए जाएंगे। तो जब तक आप हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं करिएगा, बेल आइकन को ऑन नहीं करिएगा, तो कैसे पता चलेंगे कि अब हमारे बैच स्टार्ट हो चुके हैं, अब क्वेश्चन प्रैक्टिस चलना शुरू हो चुका है, क्वेश्चन और syllabus plus concept all to all information कैसे मिलेंगे। तो प्लीज आप हमारे चैनल्स का नोटिफिकेशन ऑन कर दे और कमेंट करके जरूर बताएं कि ये आपको सुनकर इंफॉर्मेशन जब मिला तो कितना खुशी मिला था, कितना आप एनर्जेटिक हो गए हो, इसके बारे में जरूर बताइएगा कमेंट में। तो अब हम बात करते हैं इन सभी एग्जाम को क्वालिफाई कैसे करिएगा। गवर्नमेंट ने आपके लिए वैकेंसी ले आए, अब आपको करना क्या है, किन किन चीजों को ध्यान में रखना है, इन सभी चीज के बारे में बात करेंगे।
अगर बात करते हैं कि अगर इन सभी चीज को अगर कंट्रोल करना है तो आपको मेनली चार चीज का ध्यान में रखना पड़ेगा। सबसे पहला, जितने भी ऑल टू ऑल सब्जेक्ट हैं, अगर जो सीएचओ का कर रहे हैं तो पूरे नर्सिंग का सिलेबस जो मैं बताऊंगा कि मेजर सब्जेक्ट कौन होते हैं और माइनर सब्जेक्ट कौन होते हैं, कौन से सब्जेक्ट से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कौन से टॉपिक से हर एक एग्जाम में पांच से छह क्वेश्चन आते हैं, तो ये सभी का जानकारी हमारे Aspect Vision के द्वारा ही मिलेंगे। तो इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूं, हमारे चैनल से जुड़े रहें और नोटिफिकेशन आए तुरंत से देखें। बात करते हैं सेकंड, कंसेप्ट क्लियर। जितने भी आप पढ़ रहे हो, चाहे आप अल्सर पढ़ो, चाहे आप कैंसर पढ़े हो, या फिर फार्माकोलॉजी में कोई ड्रग्स पढ़ रहे हैं, या फिर जो एनएम के लिए है, अगर इम्यूनाइजेशन पढ़े हैं तो कौन सा इम्यूनाइजेशन कब पड़ता है, उसके symptoms, all to all concept clear होना चाहिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं रहेगा तो आप एमसीक्यू क्वेश्चंस है उसको आप गलत कर बैठिएगा और आप बोलिएगा कि मैं तो इस बुक से पढ़ा था सर, हम आठ घंटा पढ़ते थे। मैं बार बार बोला हूं बाबू, आप स्मार्ट रीडिंग करिए, आठ घंटे नहीं बल्कि स्मार्ट तरीके से करना सीखिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। बात करते हैं प्रायोरिटी के बारे में कि सीनियरिटी बेस्ड क्वेश्चंस, यानी अब हमें यह याद रखना है कि कौन से, जैसे हम कॉन्सेप्ट क्लियर किए तो कौन कौन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उससे क्या क्या क्वेश्चंस बनते हैं, उन सभी पे ध्यान देंगे। और कंटिन्यूटी मोस्ट इंपॉर्टेंट बच्चे, क्योंकि अगर आपका नोटिफिकेशन आ गया 21 जून जो कि योगा दिवस है, उस टाइम से इसका फॉर्म भी फिलअप होने का डेट आ जाएंगे, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, आप तैयारी में लगो हो तो वैसा नहीं कि आज तैयारी करेंगे और कल छोड़ देंगे। आज 100 क्वेश्चन बनाए तो कल एक भी क्वेश्चन नहीं बना रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कंटिन्यूटी, डेली कॉन्सेप्ट देखेंगे, डेली क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, डेली आपका जो दिक्कत रहेंगे उसको क्लियर करेंगे, ताकि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में मजा आ जाएगा। जितना अच्छा कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, जितना अच्छा क्वेश्चन प्रैक्टिस रहेंगे, क्वेश्चन समझने का रहेगा, उतना अच्छा आप सीट ले लेंगे, यानी आपका जॉब कंफर्म है।
और बात करते हैं नेक्स्ट रेगुलर रिवीजन के बारे में, जो कि ये आपके कॉन्सेप्ट जो हमारे Aspects Vision है ये आपको हैंडल करेंगे। यहां का जो फैमिली मेंबर है ये आपको main main concept, question practice all to all आपको बनाकर देंगे। पूरे सिस्टम वाइज सिस्टम, पूरे अगर इम्यूनाइजेशन है तो पूरे शेड्यूल उसका देंगे, कौन कौन से क्वेश्चन है। यहां पर तीन बार एनालिसिस होकर आपको क्वेश्चन मिलेंगे। हर एक सेट में तीन से चार क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो रेडी हो जाइए। ये सभी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थे। बाकी मिलते हैं, हमारा जैसे ही सीरीज स्टार्ट होगा उसका इंफॉर्मेशन आपको मिलेंगे। तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और व्हाट्सएप लिंक को जरूर जुड़े। So thank you so much friend.